हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं वही यात्रा कब जाएगी और बस में बैठे यात्रियों को मामूली चोटे आई और इको कार में चालक के पैर फैक्चर हो गए इस सब की जानकारी मिली बस और इको कार की भिरंथ होने के करीबन देड घंटे बाद 108 पहुची जब तक नीजी अम्बुलेंस में घायलों को सुमेरपूर पहुचाया जा चुका था वहीं बस में सवार यात्री प्रकाश कुमार ने बताया कि तकदगर हॉस्पिटल में सही सुविदा नहीं होने के कारण घायल को सुमेरपूर अस्पताल पहुचाया गया बाकली से चागुग टीवी की रिपोर्ट